आप सभी का Super Concept Classes में स्वागत है और आज आप लोगों का फिजिक्स का एग्जाम था और इस वीडियो में आप लोगों को फिजिक्स का आंसर की देने वाला हूँ। तो आप लोग फटाफट अपने क्वेश्चन पेपर को निकाल लीजिए और देखिए कि आप लोगों ने कितने क्वेश्चन का आंसर सही किया है और कितने क्वेश्चन का आंसर गलत किया है। और आप लोगों का जितना नंबर आ रहा है आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन पे कमेंट करके बता दीजिएगा। देखिए हो सके आप लोगों को थोड़ा सा यहाँ पर वॉइस में प्रॉब्लम लग सकता है क्योंकि मेरे पास अभी माइक नहीं है और अभी फ़िलहाल मैं हॉस्पिटल में हूँ और यहीं से इस वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा हूँ, तो आप लोग मैनेज करिएगा थोड़ा सा। और चलिए भाई आप लोग फटाफट मिलाइए और जितना हो सके इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें। और मैं थोड़ा सा आप लोगों से माफ़ी भी मांगता हूं क्योंकि मैं आप लोगों को फिजिक्स का तैयारी नहीं करा पाया, लेकिन आगे केमिस्ट्री और मैथ का एकदम धाकड़ तैयार कराऊंगा, बिल्कुल भी आप लोगों को टेंशन नहीं लेना है। तो चलिए शुरू करते हैं और एक एक करके हर एक क्वेश्चन के आंसर को हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं। देखो भाई यहाँ पर हमारे पास जो सबसे पहला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर वन, ठीक है, क्वेश्चन नंबर वन जो है इसका जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर टू, यानी एम के माथा में माइनस वन, एल के माथा में माइनस तीन, टी के माथा में चार और ए का स्क्वायर, ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एक का सही उत्तर ऑप्शन नंबर टू हो जाएगा। आगे चलते हैं और देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर दो। देख लो भाई क्वेश्चन नंबर दो यहाँ पर क्या है, क्वेश्चन नंबर दो का जो हमारा यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर टू हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारा बिल्कुल सही आंसर। फटाफट मिला लीजिए क्वेश्चन नंबर टू का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर तीन देख लेते हैं। देख लो भाई क्वेश्चन नंबर तीन, ठीक है, और क्वेश्चन नंबर तीन का जो हमारा यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर तीन का ऑप्शन नंबर टू हो जाएगा एक पॉइंट दो पाँच गुना दस के माथा में उन्नीस, ठीक है, ऑप्शन नंबर टू यहाँ पर बिल्कुल हमारा सही आंसर हो जाएगा। आगे चलते हैं देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर चार। तो देख लो भाई यहाँ पर क्वेश्चन नंबर चार क्या है, और क्वेश्चन नंबर चार का जो हमारा यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, ठीक है, इंक्रीजेज टू टाइम्स, ठीक है, ऑप्शन नंबर एक हमारा यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चार का क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक हमारा सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पाँच की ओर चलते हैं, देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच हमारे पास क्या है, और क्वेश्चन नंबर पाँच का जो हमारा राइट और सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू हो जाएगा, कांस्टेंट इसका सही आंसर हो जाएगा। पाँच का क्या होगा ऑप्शन नंबर टू हमारा यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स देख लीजिए। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का जो हमारा यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर हो जाएगा, एक बटा आर क्यू एंड एक बटा आर स्क्वायर, सिक्स का ऑप्शन नंबर फोर हमारा सही आंसर हो जाएगा। आगे चलते हैं भाई, आगे देख लीजिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सात जो है, और क्वेश्चन नंबर सात का जो हमारा यहाँ पर जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर हो जाएगा, एनर्जी इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सात का सही उत्तर ऑप्शन नंबर फोर हो जाएगा। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर आठ देख लेते हैं। देख लो भाई क्वेश्चन नंबर आठ हमें कुछ इस प्रकार से दिया गया है, जब आप लोग इसको सॉल्व करोगे तो क्वेश्चन नंबर आठ का जो हमारा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू हो जाएगा यहाँ पर, ठीक है, ऑप्शन नंबर टू हमारा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। आठ का यहाँ पर ऑप्शन नंबर टू हमारा राइट आंसर हो जाएगा। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन देख लो, तो क्वेश्चन नंबर नाइन का यहाँ पर हमारा जो सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर नाइन का ऑप्शन नंबर थ्री हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री हो जाएगा, I L L arrow है इंटू बी एरो है, यानी कि एल वेक्टर बी वेक्टर है, कुछ इस प्रकार से है। एल हमारा यहाँ पर लेंथ है और बी हमारा यहाँ पर एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड है। तो नौ का यहाँ पर सही उत्तर क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री हो जाएगा। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर दस देख लेते हैं।
देख लीजिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर ये जो दस है, यहाँ पर हमें एक न्यूमेरिकल टाइप का क्वेश्चन दिया गया था और क्वेश्चन नंबर दस का जो हमारा सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा two point zero one into दस के माथा में माइनस तीन टी, ठीक है, ये हो जाएगा इसका बिल्कुल राइट आंसर। दस का क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर एक हमारा यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह देख लो भाई, और क्वेश्चन नंबर ग्यारह जैसे आप लोग देख सकते हो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार हमारा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा कि the magnetic field lines may inter क्या है intersect each other in in certain conditions. तो ऑप्शन नंबर फोर यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है, यहाँ पर ऑप्शन नंबर फोर इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर बारह। क्वेश्चन नंबर बारह देख लो, और क्वेश्चन नंबर बारह का जो हमारा यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू हो जाएगा कि are from S pole to N pole of the magnet, ठीक है, बारह का सही उत्तर यहाँ पर ऑप्शन नंबर टू हो जाएगा। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह देख लेते हैं। देख लो भाई क्वेश्चन नंबर तेरह, और क्वेश्चन नंबर तेरह का यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा, क्वेश्चन नंबर तेरह का ऑप्शन नंबर थ्री हो जाएगा, सिक्सटी डिग्री यहाँ पर बिल्कुल हमारा सही आंसर हो जाएगा। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर चौदह देख लेते हैं। देख लो भाई क्वेश्चन नंबर चौदह, ठीक है, और क्वेश्चन नंबर चौदह का जो हमारा यहाँ पर सही आंसर होगा, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, एन ए बी हमारा इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। पंद्रह का क्वेश्चन नंबर चौदह का क्या हो गया यहाँ पर, क्वेश्चन नंबर चौदह का हो गया ऑप्शन नंबर एक, यानी कि एन ए बी हमारा सही आंसर हो गया। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह देख लेते हैं, और क्वेश्चन नंबर पंद्रह का जो हमारे यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा, ठीक है, क्वेश्चन नंबर पंद्रह का क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर टू हो जाएगा कि फ्लेमिंग्स राइट हैंड रूल, यानी कि फ्लेमिंग का जो हमारा राइट हैंड जो नियम है यही हो जाएगा। पंद्रह का सही उत्तर यहाँ पर ऑप्शन नंबर टू हो जाएगा। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर सोलह देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सोलह देख लो यहाँ पर क्या है, क्वेश्चन नंबर सोलह, और क्वेश्चन नंबर सोलह का यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा कि बिकम्स फोर टाइम्स, ठीक है, सोलह का क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक हमारा यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर सत्रह की ओर बढ़ते हैं। देख लीजिए क्वेश्चन नंबर सत्रह यहाँ पे एक न्यूमेरिकल क्वेश्चन दिया गया था, और क्वेश्चन नंबर सत्रह को जब आप लोग सॉल्व करोगे तो इसका सही उत्तर आएगा टू पॉइंट टू एम्पियर, यानी कि ऑप्शन नंबर थ्री इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। चलो भाई सत्रह तक अभी हो गया, आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर अठारह देख लो क्या है। क्वेश्चन नंबर अठारह की ओर बढ़ते हैं, देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर अठारह, ठीक है, थोड़ा सा यहाँ पर क्वेश्चन घुमा हुआ है, खैर कोई नहीं, चलिए इसको हम लोग देख लेते हैं। और क्वेश्चन नंबर अठारह का देख लीजिए भाई, यहाँ पर जो हमारा क्वेश्चन नंबर अठारह का जो सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। अठारह का क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर एक हमारा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, यानी कि tan tan phi XL minus X C बटे आर, ठीक है, टेन फाइव बराबर क्या हो जाएगा हमारा X L minus X C, ठीक है, X L minus X C बटा आर, यानी कि ऑप्शन नंबर एक हमारा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अठारह का क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर एक हमारा यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। फटाफट आप लोग यहाँ पर मिला लीजिए। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर उन्नीस देख लेते हैं। देख लो भाई यहाँ पर ये जो क्वेश्चन नंबर उन्नीस है ना, क्वेश्चन नंबर उन्नीस का जो हमारा यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, क्वेश्चन नंबर उन्नीस का हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर उन्नीस का क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर फोर हमारा राइट आंसर होगा। देखिए मैं यहाँ पर दिखा देता हूँ, क्वेश्चन नंबर उन्नीस का जो हमारा सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर हो जाएगा, गामा रेज, ठीक है, गामा रेज इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। उन्नीस का क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा। यहाँ पर मिला लीजिएगा, अठारह का एक हो जाएगा और उन्नीस का यहाँ पर चार हो जाएगा। देखिए मेरे पास उतना समय नहीं था भाई, मुझे जो पीडीएफ मिला जिस प्रकार से था मैं उसी प्रकार से बना रहा हूँ, क्योंकि मैंने आप लोगों को शुरू में ही बोला कि मैं अभी हॉस्पिटल में हूँ, ठीक है।
और मैं आपको आगे तैयारी कराऊंगा, बिल्कुल आप बेफिक्र रहिए, हर एक चीज़ तैयारी कराऊंगा, बस थोड़ा सा फिजिक्स नहीं करा पाया, इसके लिए मुझे भी अंदर से बहुत दुख है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर बीस और इक्कीस देख लेते हैं। देख लो भाई क्वेश्चन नंबर बीस और इक्कीस क्या है। और क्वेश्चन नंबर यहाँ पर बीस ये जो हमें दिया गया है, क्वेश्चन नंबर बीस का जो हमारा यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू हो जाएगा इंफ्रारेड, इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। बीस का क्या होगा, ऑप्शन नंबर टू यानी कि इंफ्रारेड हमारा इसका सही आंसर हो जाएगा। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन का हमारा जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू हो जाएगा, कॉनकेव मिरर इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। इक्कीस का क्या होगा, ऑप्शन नंबर टू होगा कनकव मिरर यानी कि अवतल दर्पण इसका हमारा सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बाईस की ओर चलते हैं, देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर बाईस। और क्वेश्चन नंबर बाईस का जो हमारा यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा इमेजिनरी एंड क्या है इरेक्ट, ठीक है। बाईस का यहाँ पर ऑप्शन नंबर एक हमारा सही हो जाएगा। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर तेईस देख लेते हैं। और क्वेश्चन नंबर तेईस का जो हमारा सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू हो जाएगा डिक्रीजेज यानी घटता है, ठीक है। तेईस का यहाँ पर ऑप्शन नंबर टू हमारा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए भाई तेईस नंबर हो गया, आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर चौबीस देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर चौबीस यहाँ पर हमारे पास जो है, और क्वेश्चन नंबर चौबीस का जो हमारा सही उत्तर होगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर थ्री हो जाएगा कि हाइगेंस ने, ठीक है। ऑप्शन नंबर थ्री चौबीस का क्या हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर थ्री हमारा सही उत्तर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पच्चीस देख लो भाई, क्वेश्चन नंबर पच्चीस यहाँ पर जो हमें दिया गया है, और क्वेश्चन नंबर पच्चीस का जो हमारा यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री हो जाएगा, यानी कि फोर रेशियो वन, ठीक है, चार अनुपात एक यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। पच्चीस का ऑप्शन नंबर यहाँ पर थ्री हो जाएगा। आगे चलते हैं, आगे देख लीजिए, आगे यहाँ पर बढ़ते हैं, आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर छब्बीस। तो क्वेश्चन नंबर छब्बीस यहाँ पर जो हमें दिया गया है, और क्वेश्चन नंबर छब्बीस का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा, छब्बीस का क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू हो जाएगा, यानी कि रूट अंडर थ्री हमारा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। छब्बीस का क्या हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर टू यानी कि रूट अंडर थ्री हमारा राइट आंसर होगा। आगे चलिए भाई क्वेश्चन नंबर सत्ताईस देख लीजिए। तो देखिए क्वेश्चन नंबर सत्ताईस यहाँ पर मिनिमम वर्क फंक्शन पूछा गया है। देखिए जो आपके एनसीईआरटी किताब में है ना, उसमें डायरेक्ट एक ऑप्शन सीजीएम का भी दिया हुआ है, ठीक है। अगर सीजीएम दिया रहता तो, तो भाई आपका सीजीएम यहाँ पर आंसर सही हो जाता, लेकिन यहाँ पर आयरन, कॉपर, बेरियम और सोडियम दिया हुआ है। तो मैंने क्या किया, गूगल में यहाँ पर आयरन का भी सर्च किया, कॉपर का भी सर्च किया, बेरियम का भी सर्च किया और सोडियम का भी सर्च किया। तो जो सबसे कम जो आ रहा है ना भाई, सबसे कम किसका आ रहा है, तो सबसे कम आ रहा है सोडियम का, क्योंकि सोडियम का आ रहा है टू पॉइंट टू। आप देख लीजिए सर्च करके गूगल में, आपके पास भी गूगल होगा, फ़ोन होगा, तो सोडियम का आ रहा है दो पॉइंट दो, ठीक है, और बेरियम का आ रहा है हमारा दो पॉइंट पाँच। ये सब का तो भाई बहुत ज़्यादा ज़्यादा है, चार चार से ऊपर ही है, ये सब तो होगा नहीं। तो यहाँ पर सोडियम और बेरियम में कंफ्यूजन था, तो यहाँ पर सोडियम हो जाएगा, ठीक है। इसका सही उत्तर सत्ताईस का क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा, सोडियम इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। आगे चलते हैं, आगे देख लीजिए क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, ठीक है। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस जो दिया गया भाई, जब इसको आप लोग सॉल्व करोगे तो क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस का हमारा सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू हो जाएगा, छत्तीस बटा पच्चीस इसका हमारा सही आंसर हो जाएगा। अट्ठाईस का क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर टू हो जाएगा। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर उनतीस देख लेते हैं, और क्वेश्चन नंबर उनतीस का जो हमारा यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर एक हमारा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, आप लोग इसको आ, मिला लीजिए। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी की ओर बढ़ते हैं, देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर तीस भाई देख लो, क्वेश्चन नंबर तीस हमें कुछ इस प्रकार से यहाँ पर दिया गया है। खैर यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ क्वेश्चन नंबर तीस का जो हमारा सही आंसर होगा क्या हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर तीस देख लो यहाँ पे, तो क्वेश्चन नंबर तीस का जो हमारा यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री हो जाएगा, ठीक है, यानी एम के माथा में माइनस एक हो जाएगा, ये हमारा सही आंसर हो जाएगा। तीस का क्या हो जाएगा, तीस का ऑप्शन नंबर थ्री हमारा यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर इकतीस देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर इकतीस देख लो। और क्वेश्चन नंबर इकतीस का जो हमारा यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा, इकतीस का भी ऑप्शन नंबर थ्री हो जाएगा, आज सिक्सटी नाइन पॉइंट थ्री सेकंड हो जाएगा इसका सही आंसर। इकतीस का क्या होगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर थ्री होगा। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर बत्तीस देख लीजिए। और क्वेश्चन नंबर बत्तीस का जो हमारा यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा, बत्तीस का ऑप्शन नंबर टू हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर एक सौ अड़तीस क्या है न्यूट्रॉन्स है और क्या है अट्ठासी प्रोटॉन्स है, ठीक है। बत्तीस का क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पर टू सही हो जाएगा। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर तैंतीस देख लीजिए। और क्वेश्चन नंबर तैंतीस का जो हमारा यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा, क्वेश्चन नंबर तैंतीस का ऑप्शन नंबर टू हमारा यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। तैंतीस का क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू हो जाएगा। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर चौंतीस देख लेते हैं। और क्वेश्चन नंबर चौंतीस का जो हमारा सही उत्तर हो जाएगा, क्वेश्चन नंबर चौंतीस का क्या हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर टू हो जाएगा, डिक्रीजेज यहाँ पर इसका सही उत्तर हो जाएगा। चौंतीस का क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू हो जाएगा। आगे देखिए लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पैंतीस हम लोग देख लेते हैं क्या है। और क्वेश्चन नंबर पैंतीस का यहाँ पर जो हमारा सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर हो जाएगा। आप लोग फटाफट मिला लीजिए और नीचे आप लोग कॉमेंट करके बताइए कि आप लोगों का कितना नंबर आया और आगे आप लोगों का किस सब्जेक्ट का एग्जाम है, क्योंकि मैं उसी सब्जेक्ट का वीडियो बनाऊंगा। आगे भाई आप लोगों का धाकड़ तैयारी होगा Super Concept Classes चैनल पर, टेंशन नहीं लेना है, इसलिए चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक यू, जय हिंद।